जय हिंद दोस्तों, मैं शशांक तिवारी और स्वागत है आपका madhyapradesh manthan पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय लोकतंत्र के मंदिर संसद यानी Lok Sabha और राज्यसभा से हाल ही में पारित हुए तीन कृषि सुधार विधेयकों की, जिसकी आवाज़ वर्तमान समय में संसद से लेकर सड़क तक गूंज रही है और इसके विरोध में शिरोमणि अकाली दल से सांसद और सरकार में केंद्रीय खाद्य मंत्री रहीं श्रीमती Harsimrat Kaur badal ने इस्तीफा दे दिया है। तो इस तरह देश में की आम जनमानस में जिज्ञासा का विषय बन गया है कि यह तीन कृषि सुधार विधेयक आखिर हैं क्या, जिसको लेकर अन्नदाता अपने खेत खलिहानों को छोड़कर सड़कों पर उतर आए हैं। तो चलिए हम आपको इन तीन कृषि सुधार विधेयकों की कहानी एकदम शुरू से आसान भाषा में बताते हैं। इसके लिए हमें थोड़ा सा पहले चलना पड़ेगा और समय था 5 जून 2020 का, जब सरकार इन तीन कृषि सुधार विधेयकों को अध्यादेश के रूप में लेकर आती है, जिसका नाम है पहला है, जिसमें पहला है कृषि उत्पाद व्यापार और वाणिज्य अध्यादेश, दूसरा है किसान मूल्य आश्वासन समझौता और कृषि सेवा अध्यादेश, तीसरा है आवश्यक वस्तु अध्यादेश संशोधन अध्यादेश। तो अब यहाँ पास आपके मन में प्रश्न उठेगा, भैया अध्यादेश क्या है? तो चलिए पहले हम आपको अध्यादेश से परिचित करवाते हैं। संविधान का अनुच्छेद 123 राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति देता है। संविधान कहता है कि अगर कोई ऐसा मुद्दा हो जिस पर तत्काल प्रभाव से कानून लाने की ज़रूरत हो, तो संसद के सत्र का इंतजार करने के बजाय सरकार अध्यादेश के जरिए उस कानून को लागू कर सकती है। तो अब अगर और भी आसान भाषा में कहें तो अध्यादेश एक तरह से राष्ट्रपति का आदेश होता है जो संसद में पास किए गए कानून की तरह ही होता है। देखिए, अब अगर संसद का सत्र नहीं चल रहा है और सरकार को लगता है किसी विषय पर कानून लाना या कानून बनाना जरूरी है जिससे देश की जनता जनार्दन का फायदा होगा, तो सरकार उसे अध्यादेश के रूप में ला सकती है जो अगले छः महीनों तक जारी रह सकता है। और इसी बीच जो भी संसद का सत्र आएगा उसमें इसे Lok Sabha और राज्यसभा में छः सप्ताह के भीतर कानून के रूप में पास करवाना होता है। तो यह अध्यादेश जिसे सरकार जून 2020 में लेकर आई थी, उसी को कानून बनाने के लिए बिल या विधेयक के रूप में हाल ही में संसद में पेश किया गया था, जिनमें पहला है कृषि उत्पादन व्यापार वाणिज्य विधेयक 2020। आइए देखते हैं इसकी कुछ प्रमुख बातों को। इसमें किसान को अपनी फसल बेचने से जुड़ी कई आज़ादी मिली हैं। किसान मनचाही जगह अपनी फसल बेच सकते हैं और बिना किसी रुकावट के दूसरे राज्यों में भी फसल बेच और खरीद सकते हैं। इसका मतलब है APMC अर्थात राज्य सरकार की कृषि उपज मंडियों के दायरे से बाहर भी फसलों की खरीदी बिक्री संभव है। साथ ही फसल की बिक्री में कोई टैक्स नहीं लगेगा, जो mandi में फीस लगती है वो नहीं लगेगी और ऑनलाइन बिक्री की भी सुविधा होगी। इससे किसानों को अच्छे दाम मिलेंगे।
तो आइए इसे आसान भाषा में समझते हैं। अब अगर किसान अपनी फसल को APMC मतलब राज्य सरकार की कृषि उपज मंडियों के बाहर आकर बेचता है तो इस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। इस तरह की व्यवस्था सरकार इस बिल के माध्यम से करके देश में एक देश एक बाजार नीति की लागू करना चाहती है। अब यहाँ पास आपके मन में प्रश्न उठेगा, भैया APMC mandi क्या है, इसमें क्या दिक्कत है, अगर दिक्कत थी तो सरकार इसे बनाई क्यों? तो चलिए हम आपको यह भी बताते हैं। आज़ादी के बाद देश की राज्य सरकारों ने APMC एक्ट लागू किया। इसकी ज़रूरत इसलिए थी क्योंकि उस दौरान ज़्यादातर किसान कर्ज में डूबे हुए थे और साहूकारों के चंगुल में फंसे हुए थे। अब अगर किसान अपना कर्ज नहीं दे पाते थे तो साहूकार या कर्जदाता जो होते थे वह किसान की फसल खेत खलिहानों से ही उठा ले जाते थे। यह भी एक समस्या थी। तो किसानों को इस दलदल से निकालने के लिए राज्यों ने APMC एक्ट लागू कर दिया और निश्चित कर दिया गया कि किसानों की फसल को अब केवल mandi में ही बेचा जा सकता है और वही खरीदेगा जिसके पास लाइसेंस होगा, और व्यापारी वहां बोली लगाएंगे जिससे ज़्यादा से ज़्यादा कीमत किसानों को मिल सकेगी और उनका फ़ायदा होगा। लेकिन जब किसान अपनी फसल mandi लेकर जाता है तो वहाँ इसका संपर्क किसानों और व्यापारियों के बीच की कड़ी बिचौलिए अर्थात दलाल, जिन्हें दलाल के नाम से भी जाना जाता है, उनसे होता है। वहाँ इनकी mandi में दुकानें होती हैं दलालों की, जहाँ पर किसान अपनी उपज रखता है और वहीं उसकी उपज का वजन नापा जाता है और वहीं व्यापारी बोली लगाकर भाव तय करता है, और जिस भाव पर जो भाव निश्चित होता है वह कीमत व्यापारी एक निश्चित समय अवधि के दौरान बिचौलिए या दलालों को देता है और दलालों के माध्यम से वह रकम किसानों तक आती है। इस पूरी प्रक्रिया में बिचौलिए या दलालों को ढाई से तीन परसेंट तक कमीशन प्राप्त होता है। लेकिन बिचौ बिचौलियों और दलालों की आप दलालों और व्यापारियों की आपसी गठजोड़ के कारण किसानों को उसकी उपज का सही कीमत नहीं मिल पाती है। उसकी फसल में कोई ना कोई कमियां निकाल दी जाती हैं, भैया अनाज खराब है, ये खराब है, वो खराब है, यह करके उसका दाम कम कर दिया जाता है और किसानों का घाटा होता है। लेकिन अब नए बिल के मुताबिक A P F A P M C मंडियां तो चलती रहेंगी, लेकिन यह किसानों के ऊपर निर्भर करेगा कि वह अपनी फसल mandi में बेचेंगे या mandi से बाहर किसी व्यक्ति या किसी संस्था को। अब इसमें सरकार का क्या कहना है, इसे भी समझ सुनिए। सरकार का कहना है कि इस बदलाव के जरिए किसान को उपज की बिक्री और खरीदी से आज़ादी मिलेगी, जिससे अच्छा माहौल पैदा होगा और किसानों को बेहतर दाम मिलेंगे। लेकिन फिर इसका विरोध क्यों हो रहा है, यह भी समझना ज़रूरी है। तो इसके विरोध का कारण है, सबसे पहला कारण है कि APMC mandi में लगने वाली मार्केट फीस, जिसे अगर हटा लिया गया तो राज्य सरकार की मंडियां खत्म हो जाएंगी और राज्य को जो राजस्व मिलता है वह नहीं मिलेगा। दूसरा कारण है कि अब अगर किस अगर फसल या किसानों का अनाज जो है दो जगह बिकेगा तो अगर बाहर से अनाज जो है सस्ता बिकता है तो इससे भी कृषि उपज मंडियां खत्म हो जाएंगी, उनका अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। यह भी एक विरोध का कारण है। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो दूसरा कृषि सुधार विधेयक है किसान मूल्य आश्वासन समझौता कृषि सेवा विधेयक 2020। इस बिल के माध्यम से देश भर में Contract Farming को लेकर व्यवस्था बनाने का प्रस्ताव है। अर्थात यह फसल बुआई से पहले ही फसल को तय मानक के मुताबिक तय कीमत पर बेचने के अनुबंध करने की सुविधा प्रदान करता है। आसान भाषा में कहें तो सरकार का मत है कि इसमें किसानों का जोखिम कम होगा और खरीदार ढूंढने के लिए कहीं जाना भी नहीं पड़ेगा। अर्थात सरकार किसानों को शोषण और भय के बिना समानता के आधार पर बड़े खुदरा व्यापारी और निर्यातकों के साथ जुड़ने में सक्षम बनाना चाहती है। तो भैया इतना सब कुछ अच्छा है, तो प्रश्न उठता है कि फिर इसका विरोध क्यों हो रहा है, यह भी समझना जरूरी है। तो आइए पहले हम इसके विरोध की चर्चा करते हैं, जिसका पहला कारण है, अब अगर बाहर किसान अपना फसल या उपज बेचेगा तो किसानों की अगर मोल भाव करने की क्षमता कम है तो उसे उचित दाम नहीं मिलेगा, यहाँ किसानों का नुकसान होगा। और दूसरा विरोध का कारण है, अब भारत सरकार का जो नया बिल है इसके मुताबिक कोई भी व्यक्ति जिसके पास पैन कार्ड है वह खरीदारी कर सकता है। तो कोई भी व्यक्ति जिसके पास पैन कार्ड है खरीदारी कर सकता है, तो इससे क्या होगा कि बड़े विरोध, बड़े व्यापारी और बड़े उद्योगपति या कि कोई भी संस्था ये सामान खरीद लेगी और स्टॉक कर लेगी, जिसमें और फिर आगे चल के बेचेगी, तो इसमें भी किसानों का नुकसान हो रहा है, उसे सही दाम नहीं मिल पाएगा। यह भी एक विरोध का कारण है। इनके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो तीसरा कृषि सुधार विधेयक है आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक 2020। आवश्यक वस्तु अधिनियम को 1955 में बनाया गया था, जिसमें खाद्य तेल, दाल, तिलहन, आलू, प्याज इत्यादि के भंडारण में रोक लगा दी गई थी, लेकिन अब इस पर संशोधन किया जा रहा है। अब पहले समझते हैं आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 क्या है। इसे क्या है कि कालाबाजारी रोकने के लिए व्यापारियों को कृषि उत्पादों पर लिमिट से अधिक भंडारण करने पर रोक लगा दी गई थी, लेकिन अब इसमें सरकार का मत है कि जो आवश्यक वस्तुएं हैं उनकी वर्तमान समय में जितनी आवश्यकता है उससे कहीं ज़्यादा उत्पादन हो रहा है, तो इस वजह से इसमें संशोधन की आवश्यकता है। तो अब नए आवश्यक वस्तु अधिनियम 2020 में इन वस्तुओं पर राष्ट्रीय आपदा और अकाल जैसी विशेष परिस्थितियों के अलावा भंडारण या स्टॉक की सीमा नहीं लगेगी। तो भैया इसके विरोध की वजह क्या है ये भी समझिए। इसके समझने के लिए क्या है कि अब अगर आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 में संशोधन कर देंगे तो दाल, खाद्य तेल, तिलहन आदि को आवश्यक वस्तु की सूची से हटा लिया जाएगा। फिर क्या होगा, पहले जैसी स्थिति निर्मित हो जाएगी और बड़े उद्योगपति या बड़ी संस्था इसे खरीद कर स्टोर कर लेंगे और आगे जब इनके दाम बढ़ेंगे तो इन्हें ऊंचे दामों में बेचेंगे। इसमें भी किसानों की हानि हो रही है। तो यह थी तीसरे विधेयक आवश्यक वस्तु संशोधन 2020 के विरोध की वजह। अब इसके बाद अगर देखें तो इन तीनों कृषि सुधार विधेयकों के विरोध का एक कारण यह भी है कि किसानों को लगता है कि सरकार इसके माध्यम से MSP खत्म कर देना चाहती है। लेकिन अब आप यहाँ पास सोचेंगे कि भैया यार MSP क्या है, तो चलिए पहले हम आपको MSP के बारे में बताते हैं। गेहूं और चावल जैसी 22 फसलों पर सरकार एक न्यूनतम मूल्य तय करती है। इस, इसी मूल्य पर सरकारी एजेंसियां किसानों से अनाज खरीदती हैं और मूल्य इसलिए कम कर दिया जाता है क्योंकि किसानों को उपज का सही भाव या मूल्य मिल सके, जिससे बाजार भाव कम ज़्यादा होने के चक्कर में किसानों का नुकसान न हो। लेकिन हम आपको बता दें, सरकार के द्वारा स्पष्ट शब्दों में कहा गया है कि हम MSP को ना ही ख़त्म करेंगे, बिल्कुल ही ख़त्म नहीं करना चाहते हैं, और ना ही उसमें एक उस MSP को के दामों में एक परसेंट कटौती करना चाहते हैं। मतलब MSP न्यूनतम समर्थन मूल्य जिन फसलों में जितना है वह उतना ही रहेगा, कम नहीं होगा, भविष्य में बढ़ने की ही संभावना रहेगी, ऐसा सरकार के द्वारा कहा जा रहा है। सरकार का कहना है कि हम MSP नहीं खत्म करेंगे, केवल बाजार में प्रतिस्पर्धा बढ़ाना बढ़ाना चाहते हैं, जिससे एक अच्छा माहौल निर्मित होगा और किसानों का फायदा होगा। तो यह थी दोस्तों तीन कृषि विधेयक से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें जिन्हें हम आसान भाषा में बताने का प्रयास किए हैं। आशा करते हैं कि आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो आप इसे अपनी स्वेच्छा से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे हमारे आत्मविश्वास को मजबूती मिलेगी और आगे हम आपके लिए अच्छे से भी अच्छा करने में प्रयासरत रहेंगे। अब अगर आप हमें यहाँ अपना कोई सुझाव भी देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। धन्यवाद दोस्तों।